हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे नए कानून Bhartiya Nyaya Sanhita 2023 के बारे में। आज हम bnss के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाले हैं कि इसमें कितने अध्याय दिए गए हैं इस bnss में और कितनी धाराएं दी गई हैं और कौन सी धारा किस अध्याय में दी गई है या किस अध्याय में कौन सी धारा दी गई है। इस वीडियो के अंतर्गत पूरा मैं बीसों चैप्टर बताने वाला हूं और जो तीन सौ अट्ठावन धाराएं हैं उनके बारे में बताऊंगा। तीन सौ अट्ठावन धाराएं कहां कहां किस किस चैप्टर में रखी गई हैं। तो कहीं मत जाइए, वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है, स्किप मत करिए। आज की वीडियो में आपको बहुत ही ज्ञान मिलने वाला है। bnss का जो भी कंफ्यूजन है सब क्लियर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ipc जो है, ipc 1860 की जगह अब क्या हो गया है, bnss हो गया है। bnss 2023। बात समझ में आई? यानी ipc की जगह अब हमारा bnss काम करेगा। 1 जुलाई 2024 से लागू हो चुका है। तो इसमें कितने अध्याय हैं? तो टोटल दोस्तों इसमें जो अध्याय की संख्या है, इसमें टोटल अध्याय 20 हैं और धाराएं कितनी हैं? धाराएं तो इसमें धाराएं तीन सौ अट्ठावन धाराएं हैं। बात समझ में आई? टोटल 20 अध्याय, तीन सौ अट्ठावन धाराएं हमारे bnss में आई है। तो चलिए हम इसको एक एक अध्याय को समझें कि एक अध्याय में कितनी कितनी धाराएं रखी गई हैं। तो अगर हम पहले अध्याय की बात करें, मैं यहाँ पर सिर्फ नंबर एक लिखूंगा तो समझ जाइए कि यह पहला अध्याय है, ठीक है। अगर नहीं समझा तो पहला अध्याय लिख देता हूँ। अध्याय, पहले अध्याय में दोस्तों कितनी धाराएं हैं? केवल एक से लेकर तीन धाराएं हैं, ठीक है। एक से लेकर तीन धाराएं पहले अध्याय में दी गई हैं। तो पहले अध्याय में एक में क्या दिया गया है, इसके क्षेत्राधिकार को बताया गया है, यह कब लागू होगी, और कुछ परिभाषाएं दी गई हैं और असाधारण स्पष्टीकरण दिया गया है एक से लेकर तीन धाराओं में, ठीक है। अब हम बात करेंगे दूसरे अध्याय के बारे में। यह दूसरा अध्याय, दूसरा अध्याय जो है यह चार से लेकर तेरह तक दिया गया है, चार से लेकर तेरह तक दिया गया है। यह दूसरे अध्याय में चार से लेकर तेरह तक पनिशमेंट के बारे में दिया गया है, यानी सजा के बारे में दिया गया है कि किस धारा में किसको कौन कौन सी सजा मिलेगी, सजा के बारे में यह चार से तेरह तक बात करता है। और इसमें एक नई धारा जोड़ दी गई है, कम्युनिटी सर्विस यानी सामुदायिक सेवा।
सामुदायिक सेवा। सामुदायिक सेवा का मतलब दोस्तों होता है कि छोटे मोटे अपराधों में किसी व्यक्ति को सार्वजनिक सेवा करने का, जैसे कहीं पर सफाई मारने के लिए दे दिया जाए, कहीं पर कचरा उठाने के लिए, मतलब ऐसे ही जिसको सुधरने का मौका दिया जा सके, वह सामुदायिक सेवा की श्रेणी में एक नई सजा के रूप में आ गई है। सजा नंबर छठवां है। तो दूसरे अध्याय में चार से तेरह तक की धाराएं रखी गई हैं। अब बात करेंगे तीसरे अध्याय की। तीसरे अध्याय में दिया गया है साधारण अपवाद के बारे में। किसके बारे में? साधारण अपवाद। तीसरा अध्याय जो है हमारा साधारण अपवाद की बात करता है, जो चौदह से लेकर चौवालीस तक की धाराओं का समावेश करता है। तीसरा अध्याय में साधारण अपवाद दिया गया है, जो चौदह से लेकर चौवालीस तक की सजाओं धाराओं को रखता है। अब बात करेंगे चौथे अध्याय के बारे में। चौथा अध्याय की बात करेंगे हम तो इसमें क्या है? दुष्प्रेरण है, आपराधिक अभिकृत्य है, आपराधिक षड्यंत्र है, और इसके बारे में बात करता है कि चौथा अध्याय चौथे में तो दुष्प्रेरण, आपराधिक षड्यंत्र, और यह जो बात करता है धारा 45 से, धारा 45 से लेकर के बासठ तक के अपराधों को अपने अंदर समावेशित करता है। चौथे अध्याय में 45 से लेकर बयालीस तक की, बासठ तक के अपराधों को, धाराओं को अपने अंदर रखता है। और अध्याय पांचवें की बात करें तो महिला और बच्चों से संबंधित अपराध है। महिला व बच्चों से संबंधित जो अपराध है धारा अध्याय पांचवें में दिया गया है। और यह धारा तिरसठ से लेकर, यह धारा तिरसठ से लेकर जो कि बला बलात्संग की परिभाषा को डिफाइन करता है, लास्ट धारा होगी निन्यानवे। यानी अध्याय पांचवें में आपके दिया गया है महिला और बच्चों से संबंधित अपराध, जो धारा तिरसठ से लेकर धारा निन्यानवे तक के अपराधों को बताती है। अध्याय छठवें में दिया गया है मानव शरीर से संबंधित अपराध, जैसे मारपीट, चोट लगना, लाठी डंडा, ऐसे जो भी शरीर से संबंधित अपराध हैं, इसमें हत्या वगैरह से संबंधित, तो यह छठवें अध्याय में रखा गया है। और यह जो बात करता है धारा सौ से लेकर धारा एक सौ छियालीस तक, ठीक है। तो मानव शरीर वाला जो अध्याय है, छठवां अध्याय है, सौ से लेकर एक सौ छियालीस तक के अपराध को अपने अंदर समाहित करता है। और सातवें की अगर बात करें, अध्याय सातवें में दिया गया है राज्य के विरुद्ध अपराध। किसके विरुद्ध? राज्य के विरुद्ध, राज्य की संप्रभुता अखंडता को अगर कोई क्षति पहुंचाने का काम करेगा तो उसके विरुद्ध अपराध दिया गया है। यह धारा एक सौ सैंतालीस से लेकर एक सौ अट्ठावन तक दिया गया है। बात समझ में आई यहाँ तक?
पहले अध्याय में धारा एक से लेकर धारा तीन तक, दूसरे अध्याय में धारा चार से लेकर तेरह तक, तीसरे अध्याय में चौदह से लेकर चौवालीस तक, पाँच चौथे चौथे अध्याय में पैंतालीस से लेकर बासठ तक और पाँचवें अध्याय में तिरसठ से लेकर निन्यानवे तक, छठवें अध्याय में सौ से लेकर एक सौ छियालीस तक और सातवें अध्याय में एक सौ सैंतालीस से लेकर एक सौ अट्ठावन तक के अपराधों को बताया गया है। अध्याय आठवें में दिया गया है एक सौ उनसठ से लेकर एक सौ अट्ठावन तक, जो कि बात करता है थल सेना, वायु सेना, जल सेना के बारे में, इसके अपराधों को बात आता है आठवें अध्याय में एक सौ उनसठ से एक सौ अट्ठावन तक। अब अध्याय नौ की अगर बात की जाए, अध्याय नौ में बताया गया है निर्वाचन संबंधी अपराध। जो निर्वाचन संबंधी अपराध होते हैं उसके बारे में दिया गया है एक सौ उनहत्तर से लेकर एक सौ सतहत्तर तक। बात समझ में आ रही है? अध्याय नौ में दिया गया है एक सौ उनहत्तर से लेकर एक सौ सतहत्तर तक। अध्याय अगर दस की बात की जाए, अध्याय दस में दिया गया है सिक्का, नोटों, करेंसी, स्टाम्प से संबंधित अपराधों के लिए, और ये एक सौ सत्तर, एक सौ अठहत्तर से लेकर एक सौ अट्ठासी तक के अपराधों को इसमें बताया गया है। दसवें अध्याय में सिक्का, नोट, करेंसी, स्टाम्प के संबंधित अपराध हैं, जो कि एक सौ अठहत्तर से लेकर एक सौ अट्ठासी तक के।